आज मैं बात करूंगा VidIQ के डिटेल्ड review के बारे में। ये एक ऐसा टूल है जो सभी के लिए ज़रूरी है, डजेंट मैटर आप यूट्यूबर हो कि नहीं हो, ये वीडियो आपके लिए है। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. सो VidIQ एक टूल है और chrome extension भी है जो कि सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग यूट्यूबर भी हो नहीं भी हो तो भी ये टूल आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि इसके फ्री वर्जन को कैसे यूज़ करना है और इसके पेड वर्जन को भी कैसे यूज़ करना है। तो बिना किसी डिले के हम लोग यहाँ पे शुरुआत करते हैं फ्री वर्जन से। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ये वाला टूल सभी लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसकी जो एक सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगती है वो लगता है लाइक और डिसलाइक रेशियो, मतलब कितने परसेंटेज उसको लाइक मिले हैं compare to dislikes that the video have got. इससे हमें ये पता चलता है कि क्या वो वीडियो सही में अच्छा है कि नहीं है। तो यहाँ पर मैंने VidIQ का फ्री वर्जन डाउनलोड करके रखा है, इसमें मैंने कोई इसको पेमेंट नहीं करी है, किसी भी टाइप का पेमेंट यहाँ पे कार्ड वगैरह मैंने नहीं ऐड किया है। तो जैसे अगर आप लोग कोई भी टर्म यहाँ पे सर्च करते हैं, जैसे मैंने सर्च किया how to earn one crore, तो सबसे पहले ये वाला वीडियो आता है। यहाँ पे 90% है, मतलब 100 में से 9 लोगों ने इसको लाइक, 90 लोगों ने लाइक किया, 10 लोगों ने डिसलाइक किया है। उसी टाइप से यहाँ पे 89% है। मैं क्या देखता हूँ, जिस भी वीडियो का जो लाइक परसेंटेज है वो 80 के नीचे है, जैसे ये 71 है, यहाँ पे भाई साहब ने फोटो ही किसी और की यूज़ करी है, विवेक बिंद्रा की यूज़ करी है, तो ये वाला वीडियो मैं नहीं देखूंगा। हालांकि इसके व्यूज़ अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे लाइक डिसलाइक रेशियो से काफ़ी हद तक आपको पता चल जाता है कि वीडियो के अंदर का कंटेंट कैसा होगा, क्या वो क्लिक बेटी है कि नहीं है। ऐसे ही यहाँ पर मैंने एक और सर्च किया है how to change car wipers, इसका 86% है, ठीक है, मैं 80 के बिलो वाले नहीं देखता हूँ। जैसे ये वाला, ये 77% है, मैं इन भाई साहब को नहीं देखूंगा, हालांकि इनके व्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं लेकिन डिसलाइक भी इनके हैं। और फिर एक ये भी है, 8 साल पुराना है, इसके 62% है, तो मैं इसे भी नहीं देखूंगा क्योंकि इसके डिसलाइक्स थोड़े ज़्यादा है। Then ये 70% है। तो मैं इस तरीके से अपने वीडियोस को सॉर्ट करता हूँ, क्लिक बेटी वाले वीडियो से बचता हूँ और जो अच्छी वैल्यू प्रोवाइड करे उसे देखता हूँ। तो आप सब लोग इसका यूज़ कर सकते हो क्योंकि आप लोग YouTube देख रहे हो अभी, तो आप लोग भी जब सर्च करोगे तो ये टूल आपके काफ़ी काम में आने वाला है। सो अब जो इसके आगे का वीडियो होने वाला है वो एक यूट्यूबर के लिए है या फिर जो वीडियोस अपलोड करते हैं। अगर आप लोग अपलोड नहीं करते हो तो आप लोगों को नीचे लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे जाओ, डाउनलोड करो, एंजॉय करो। अब ये वाला वीडियो आप लोग छोड़ सकते हो। अब अगर आप लोग यूट्यूबर हो तो ये वाला वीडियो कंटिन्यू देखते रहो। तो अब अगर आप लोग यूट्यूबर हो तो आप लोग इसके फ्री वर्जन को कैसे यूज़ कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। जो इसमें एक सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी है वो है इसके व्यूज़ पर आवर बताता है हमें। मतलब जैसे हम लोग कोई भी वीडियो को मैं अगर बनाता हूँ तो मैं देखता हूँ एट प्रेजेंट उसके कितने व्यूज़ आ रहे हैं। अगर वो वाला मेरा वीडियो रैंक कर गया तो, जैसे मान लो मुझे वीडियो बनाना है बेस्ट वीडियो एडिटर पे, तो मैं देखूंगा कि यहाँ पे मुझे कितने व्यूज़ आ रहे हैं। अगर मुझे व्यूज़ चाहिए किसी भी वीडियो से तो ये चीज़ एक अच्छी रहेगी देखने वाली। तो जैसे ये वाला है, इसके हम लोग यहाँ पे जाएंगे ये हमें यहाँ पे दिखा रहा है व्यूज़ पर आवर 213, तो जो अभी इसको व्यूज़ मिल रहे हैं इतने इसको व्यूज़ मिल रहे हैं जो कि अच्छे हैं। सो 213 इंटू 24 मीन्स 5000 व्यूज़। अगर मेरा जो पहला वीडियो यहाँ पे रैंक कर गया तो मेरे अप्रॉक्स 5000 दिन के व्यूज़ आ जाएंगे इस टॉपिक के ऊपर। और इसी तरह से मान लो अगर मुझे बेस्ट फ्री एंटीवायरस का बनाना हो तो ये एक साल पहले अपलोड किया गया है, लेकिन अभी भी इसको कितने व्यूज़ मिल रहे हैं पर आवर ये हम लोग देख सकते हैं इस चीज़ से। अभी इसको 40 मिल रहे हैं, तो बेस्ट फ्री एंटीवायरस इतना नहीं चलेगा जितना वीडियो एडिटर वाला चलेगा। और उसी तरह से मान लो मैंने एक आईफोन 11 लिया है, मुझे देखना है कि अभी उसके कितने आ रहे हैं। तो जैसे एक ये एम के बी एच डी का है, फिर एक ये नया आया है, तो मैं इन दोनों को खोल देता हूँ और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि इसके व्यूज़ कितने आ रहे हैं। जैसे इसके भी व्यूज़ पर आवर है 151, तो 151 इंटू 24, तो यहाँ पर 3600 अगर मैं टॉप पे रैंक कर गया तो। और इसी तरह से ये भी, ये एक नया चैनल नहीं है, 650 है इसके, तो इसके भी व्यूज़ आ रहे हैं 85, तो ज़्यादा ये मिल जाएंगे इसमें व्यूज़, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं मिलेंगे। तो 2000, 2000 भी डिसेंट ही है। अब मान लो मुझे आईफोन 10 का करना है तो यहाँ पे आईफोन 10 का और कम हो गया है, 53 व्यूज़ पर आवर हो गए। ये भी एम के बी एच डी के मैं बता रहा हूँ जो कि काफ़ी पॉपुलर चैनल है, तो इसके व्यूज़ यहाँ पर और कम हो गए। तो इस तरीके से व्यूज़ पर आवर काफ़ी इंपॉर्टेंट मैट्रिक हो जाता है अगर आप लोग कोई ऐसा वीडियो बना रहे हो जो कि रैंक करने वाला है। इसके बाद एक और चीज़ जो इसमें अच्छी है वो है कॉम्पिटिटर के व्यूज़ पर आवर। तो यहाँ पे ये रहा, यहाँ पे मैं स्टैट्स पे जाता हूँ, स्टैट्स पे नहीं, हम लोग यहाँ पे ट्रेंडिंग पे जाएंगे। ट्रेंडिंग पे आपको व्यूज़ पर आवर के हिसाब से ये रैंक्ड वीडियोज़ यहाँ पे मिल जाएंगे। सो, इनके चैनल पे कौन से वीडियोस अच्छे हैं जिसके व्यूज़ पर आवर काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, तो यहाँ पर आपको 3 4 5 6 6 मिल जाते हैं, उसके ऊपर के लिए आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। सो, ये भी एक अच्छी चीज़ है देखने के लिए कि आपके कॉम्पिटिटर के चैनल पे कौन से वीडियोस ट्रेंडिंग में एट प्रेजेंट चल रहे हैं। एक और चीज़ के लिए VidIQ का फ्री एक्सटेंशन जो आप लोग यूज़ कर सकते हो वो है टैग्स के लिए। मान लो मेरा एक ऐसे ही मैंने वीडियो बनाया, अब मैं इसके टैग्स को यहाँ पे सिंपली डाउनलोड कर सकता हूँ या फिर इसको कॉपी करके अपने वीडियो में भी डाल सकता हूँ। सारे टैग्स को मत कॉपी करिएगा, जो आपके वीडियो से रिलेटेड है उसी को कॉपी करिएगा। जैसे नेपाल, नेपाल, उर्दू ये सब मत करना, मनोज सारू ये सब मत करना, जो आपके वीडियो से रिलेटेड है उसी को कॉपी करिएगा। एक और चीज़ जो आपको फ्री वाले वर्जन में मिलती है वो है ऑटो सजेशन टैग्स के लिए। जैसे यहाँ पे मैं डालूंगा बेस्ट पासवर्ड मैनेजर, इसने मुझे ये सारे सजेशन दे दिए हैं, आपको फ्री में भी मिल जाएंगे। ये बेसिकली YouTube का जो ऑटो कंप्लीट होता है उसको ये यहीं पर ही कंप्लीट कर देता है, तो थोड़ा कन्वीनियंट हो जाता है इसको डालना। सो इसका फ्री वर्जन तो डेफिनेटली मस्ट यूज़ है, अगर आप लोग यूट्यूबर हो नहीं हो, आप लोग इसको इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। सो, अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इसके पेड वर्जन को हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं। अभी तक फ्री वर्जन को तो काफ़ी अच्छे से यूज़ करना आप लोग सीख गए होंगे। तो पेड वर्जन के लिए पहले हम लोग इसकी प्राइसिंग को समझते हैं। यहाँ पे इसके 3-4 प्लान्स आते हैं। बूस्ट प्लस तो किसी अभी कुछ काम का नहीं है, $415 कौन ही देगा इन्हें। तो बेसिक मतलब फ्री।
और फिर प्रो और बूस्ट। तो मैं पहले आपको प्रो वाले फीचर्स बता देता हूँ, फिर बूस्ट में क्या फ़र्क है और किसके लिए है वो भी मैं आपको बता दूंगा। और हाँ, आपको मेरे नीचे दिए गए लिंक से डिस्काउंट भी मिल जाएगा और एक महीने का फ्री ट्रायल भी मिल जाएगा। डिस्काउंट पहले 20 यूज़र्स को मिलेगा, जो मेरे पहले 20 यूज़र्स उस लिंक से जाके परचेस करेंगे उनको यहाँ पर एक्स्ट्रा 25% का ऑफ मिल जाएगा। बाकी लोग यहाँ पर एक महीने का फ्री ट्रायल यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, ये वीडियो स्पॉन्सर नहीं किया है VidIQ ने, लेकिन अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो इससे मुझे हेल्प मिलेगी मैं कि मैं इस तरह के अनबायस्ड वीडियोस आप लोगों के लिए ला पाऊँ। तो अगर आपको ये वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। तो अब हम लोग देखते हैं इसके प्रो वाले फीचर्स को। सो, यहाँ पर जो मैं आपको सबसे पहला फीचर बताऊंगा वो है हिस्टोरिकल एनालिसिस। अभी तक आपको व्यूज़ पर आवर दिख रहे थे, लेकिन अगर आप लोग इनका प्रो वर्जन लेते हो तो हिस्टोरिकल एनालिसिस भी दिख जाएगा, जहाँ पर आपको इनके अलग अलग टाइम के हिसाब से इनके व्यूज़ दिखने लग जाएंगे। तो जैसे ये वाला वीडियो है, इसके व्यूज़ ना अच्छे हैं। अगर यहाँ पे एकदम से एक बड़ा ग्राफ है फिर नीचे है तो वो चीज़ यहाँ पे अच्छी साइन नहीं है, मतलब वो एक टाइम पे कभी ट्रेंडिंग में गया था, उसके बाद उसके व्यूज़ डिक्लाइनिंग पे जा रहे हैं। लेकिन ये जो ग्राफ है ये अच्छा है। इस तरह के हमें ग्राफ देखने चाहिए कि ये वीडियो के व्यूज़ आ पाएंगे एट प्रेजेंट की नहीं। तो आप लोग चाहो तो यहाँ पे इसके सी एस वी भी डाउनलोड कर सकते हो। ये सी एस वी आपको थोड़ी बेटर तरीके से रिसर्च करने में हेल्प करेगी। एंड जैसे नंबर्स हैं यहाँ पर, ये आपको नंबर फॉर्मेट में दिख जाएंगे कि कब कौन से व्यूज़ आ रहे हैं, कब कितने लाइक्स डिसलाइक थे, और इसके व्यूज़ पर आवर ये रहे, कब कितने इसके व्यूज़ पर आवर थे। तो जो लोग ज़्यादा अगर आप लोग डिजिटल मार्केटिंग वगैरह कर रहे हो किसी क्लाइंट के लिए तो ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगला जो फीचर है वो एक कीवर्ड रिसर्च के लिए मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा एंड then जाएंगे हम लोग कीवर्ड इंस्पेक्टर पे। ये आपको डायरेक्ट उनकी वेबसाइट पे भी मिल जाएगा। अब मान लो मुझे क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड कुछ बनाने हैं तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। फिर क्रेडिट कार्ड फॉर बिगनर्स, इसकी सर्च वॉल्यूम काफ़ी अच्छी है और इसका कंपटीशन भी लो है, तो ये एक अच्छा कीवर्ड हो जाएगा। क्रेडिट कार्ड्स एक्सप्लेन्ड, ठीक है, इसकी भी सर्च वॉल्यूम डिसेंट है। ये मंथली सर्च वॉल्यूम आपको दिखा देता है। बेस्ट क्रेडिट कार्ड्स काफ़ी अच्छे हैं। देन क्रेडिट कार्ड रिवॉर्ड्स, ये भी एक अच्छा टॉपिक हो सकता है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग कीवर्ड रिसर्च कर सकते हो। इस चाहो तो इस पे वीडियोस बना सकते हो, चाहो तो इनको एज अ टैग इंक्लूड कर सकते हो अपने वीडियोस में। ये मुझे काफ़ी अच्छा टूल लगा है कीवर्ड रिसर्च करने के लिए YouTube के ऊपर। इसके बाद यहीं पर ही एक टॉपिक है मोस्ट व्यूड करके, ये भी काफ़ी अच्छा है। मतलब मान लो मुझे क्रेडिट कार्ड पे चाहिए जो पास्ट सेवन डेज़ में जिसके व्यूज़ पर आवर काफ़ी अच्छे आए हों, तो मैं यहाँ पे इसको डाल के देख सकता हूँ। जैसे ये एक आई डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड है, इसके व्यूज़ पर आवर सबसे अच्छा है, तो मैं भी अगर क्रेडिट कार्ड के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ तो मैं इस क्रेडिट कार्ड को यहाँ पे टारगेट कर दूंगा। फिर एक बजाज फिनसर्व का सुपर कार्ड है, इसके भी व्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं। और यहाँ पे मैं चाहूँ तो मैं ये भी कर सकता हूँ, जैसे कुछ जो छोटे चैनल है उनके भी अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, तो मैं यहाँ पे अगेन इसको फिल्टर कर सकता हूँ। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टूल है अगर आप लोग इसको यूज़ करना सीख जाओ तो। जैसे यहाँ पे कोई छोटे चैनल मुझे नहीं दिखे हैं, फिर ठीक है, इन सब के जैसे जैसे 18.6 है, फिर भी यहाँ पर इसको अच्छे खासे व्यूज़ मिल रहे हैं, तो मैं इस टॉपिक के ऊपर बना सकता हूँ। तो इस तरीके से आप लोग अपने वीडियोस के लिए और बेटर रिसर्च कर सकते हो इनके मोस्ट व्यूड वाले फीचर के थ्रू। एक और जो इसका मुझे अच्छा फीचर लगा है वो है ट्रेंड अलर्ट्स का। मान लो मैं कुछ गेम्स के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ, जैसे मैंने कहा फ्री गेम्स, ये मैंने इसका नाम दे दिया फ्री गेम्स, मैंने कीवर्ड डाल दिया। तो अब अगर कोई भी ऐसा वीडियो आता है जिसको 1000 व्यूज़ पर आवर मिल रहे हैं तो वो मुझे मेल के थ्रू आ जाएगा। मैं इसे ईच वीक कर सकता हूँ, एवरी डे कर सकता हूँ, तो मुझे रोज़ उसकी लिस्ट आ जाएगी जिसको 1000 व्यूज़ मिल रहे हैं। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल इसको ईच वीक कर लेता हूँ और ये रहे मेरे रिजल्ट्स जिसको ये गेम्स वाले हैं यहाँ पर, ये सारे गेम्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो इसी तरीके से मैंने जो मेरे जो कीवर्ड्स है वो होस्टिंग है, क्लाउड स्टोरेज है, वीपीएन है। हालांकि ये सारे कम ही ट्रेंडिंग में जाते हैं तो मुझे यहाँ पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता कि क्या ट्रेंडिंग हो रहा है, मैं तो क्योंकि review वीडियोस करता हूँ। तो आप लोग अगर ट्रेंडिंग वाले कंटेंट बनाते हो तो फिर ये वाला टूल आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपको आपके ईमेल पे अलर्ट्स आ जाएंगे कि ये वाले कीवर्ड के लिए ये वाला वीडियो आया है जो कि अभी पॉपुलर हो रहा है, जिस पे अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, तो आप लोग भी क्विकली उसी के ऊपर बना सकते हो। अब जो एक और फीचर आपको एक्स्ट्रा मिलता है वो है इनके ट्रेंडिंग टैब पे आपके कॉम्पिटिटर्स जो भी हैं देखने के लिए कि अभी यहाँ पर इनका कौन सा वीडियो सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है। जैसे ये वाले तो रिसेंट वीडियो है, लेकिन मान लो मेरा एक टेक चैनल है तो मैं देखूंगा कि गुरुजी के यहाँ पे कौन-कौन से वीडियोज़ है जो कि ट्रेंडिंग में आ रहे हैं। जैसे कि महीने पुराना वीडियो है लेकिन पोको एम थ्री का अभी भी यहाँ पर इनके अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हैं। और ये 3 महीने पुराना है, ये तो गिव अवे की वजह से आ रहे होंगे आईफोन 12। और, और, और 6 महीने पुराना एसूस आर ओ जी फ़ोन, इसके भी काफ़ी अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं अभी तक। तो अगर मैं ये वाला फ़ोन लेता हूँ तो मुझे भी इसके अच्छे व्यूज़ मिल जाएंगे। एंड हम लोग यहाँ पर आ गए, जैसे ये है 4 साल पुराना, फिर भी इसके अच्छे खासे व्यूज़ आ रहे हैं। फिर ये 5 साल पुराना है, फिर आज भी इस पर काफ़ी अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं। How to make a free Android app, तो मैं भी इन्हीं टारगेट पे, इन्हीं कीवर्ड्स पे टारगेट करने की कोशिश करूंगा, नया कंटेंट लाने की कोशिश करूंगा। तो जो भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं आपको उसकी एक डिटेल्ड लिस्ट मिल जाएगी कि उनके चैनल पे अभी कौन से वीडियोस हैं जो अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, जो पुराने भी हैं वो भी अभी अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, तो आप लोग उसके थ्रू इंस्पिरेशन ले सकते हो। इसके बाद हमें यहाँ पर एक चैनल ऑडिट का फीचर मिल जाता है जो कि आपको बताता है कि कौन से वीडियोस आपके अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, किसमें एंगेजमेंट रेट अच्छा है, व्यूज़ कहाँ पे आ रहे हैं, सब्सक्राइबर्स कहाँ पे गेन हो रहे हैं। मुझे जो इसमें सबसे अच्छी चीज़ लगती है, देखो एनालिटिक्स के मामले में ना YouTube स्टूडियो का एनालिटिक्स अभी काफ़ी अच्छा हो गया है, तो एनालिटिक्स के लिए मैं इसको काफ़ी अच्छा टॉप रैंक नहीं दूंगा, लेकिन जो यहाँ पे अच्छा लगता है वो है इसका टॉप प्लेलिस्ट वाला फंक्शन। यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि मेरी कौन सी प्लेलिस्ट अच्छी परफॉर्म कर रही है, जैसे वीपीएन वाली, क्लाउड स्टोरेज वाली, होस्टिंग वाली, होस्टिंग review वाली, तो मैं उस पर और कॉन्टेंट डाल सकता हूँ। फिर मैं यहाँ पर नीचे और भी चीज़ें देख सकता हूँ कि कौन से मेरे वीडियोज़ हैं जो कि प्लेलिस्ट में नहीं है या फिर जिसमें कार्ड नहीं है। जैसे ये वाले में कुछ मेरे वीडियोज़ हैं जो कि प्लेलिस्ट में मैंने ऐड नहीं करे हैं, तो मैं यहाँ पे इसको प्लेलिस्ट में ऐड कर सकता हूँ। फिर कुछ मेरे वीडियोज़ में कार्ड्स नहीं है, मैं इन पे कार्ड्स डाल सकता हूँ, कुछ पे वो, कुछ पे एंड स्क्रीन नहीं है। तो चैनल ऑडिट में मुझे प्लेलिस्ट वाले फीचर्स ज़्यादा पसंद आए हैं।
एक और जो मुझे इसका अच्छा फीचर लगा है वो है डिस्क्रिप्शन एडिट करने के लिए। डिस्क्रिप्शन कैंपेन्स के थ्रू मैं सारे वीडियोस में जितने भी मेरे वीडियोस हैं, मैं यहाँ पे मान लो एक गिव अवे कर रहा हूँ, मुझे सारे वीडियोस की ट्रैफिक एक वीडियो के ऊपर चाहिए, मुझे सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने एक पहले वीडियो का लिंक डालना है, तो वो यहाँ पर मैं कर सकता हूँ। जैसे गिव अवे अलर्ट होस्टिंग, फिर यहाँ पर मैं उसका लिंक डाल दूँगा अपने वीडियो का। इससे क्या होगा, मेरे जितने भी वीडियोस हैं, जैसे मैं चाहूँ तो मेरे अपने सारे वीडियोस को कर सकता हूँ, या फिर लोड बाय लिस्ट या फिर लोड बाय प्ले लिस्ट। मान लो जितने भी मेरे होस्टिंग वाले वीडियोस हैं, मैं उसमें जो पहली जो डिस्क्रिप्शन की लाइन है उसे चेंज करना चाहता हूँ, तो मैं वो ईजिली कर सकता हूँ। गिव अवे अलर्ट के नाम से मैंने डाल दिया कि होस्टिंग का यहाँ पे गिव अवे हो रहा है, और जैसे ही वो एंड होगा मैं यहाँ पे जो कैंपेन है इसको बंद कर दूंगा, एंड then वो सारे वीडियो में से मेरी जो पहली जो गिव अवे वाली लाइन थी वो हट जाएगी। तो ये अगेन काफ़ी अच्छा फीचर मुझे लगा है। इसी तरीके से यहाँ पर एडिट कर सकते हो आप बहुत सारे वीडियोस को। मान लो मैंने एक लिंक दे के रखा है, मैंने कुछ रिकमेंड किया था अपनी होस्टिंग में, बाद में होस्टिंग की मेरी रैंकिंग्स चेंज हो गई, अब मुझे अपने सारे वीडियोस के डिस्क्रिप्शन को फिर से एडिट करना है, तो मैं अगेन यहाँ पर इसका यूज़ कर सकता हूँ कि जितने भी मेरे मान लो पहले के मैंने तीस वीडियोज़ यहाँ पे खोल दिया अपने, फिर मैंने यहाँ पर इन सब के इन सब के नहीं, मैंने यहाँ पे सर्च एंड रिप्लेस कर दिया, और फिर मेरे सारे वीडियोस के डिस्क्रिप्शन यहाँ पर चेंज हो जाएंगे जैसे ही मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। तो, तो मास वीडियोस को भी यहाँ पे एडिट किया जा सकता है और मैं भी इस टूल का यूज़ करता हूँ। एक और फीचर जो मुझे इसमें अच्छा लगा है वो है प्रीव्यू इन सर्च रिजल्ट का फीचर। जैसे यहाँ पे मैं रैंक करना चाहता हूँ वन पासवर्ड review के लिए, तो जो मेरा थंबनेल है वो क्या बाकी थंबनेल से स्टैंड आउट कर पा रहा है कि नहीं। जैसे यहाँ पर ये रहा मेरा वन पासवर्ड का थंबनेल जो मैंने बनाया है, क्या ये आगे पीछे वाले इन सारे थंबनेल से स्टैंड आउट कर पा रहा है कि नहीं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आपको अपना रेशियो बढ़ाना है, क्लिक रेशियो बनाना है, तो आपका थंबनेल बहुत इंपॉर्टेंट रहता है YouTube में। तो मेनली मैं ये देखता हूँ कि जिस वीडियो से मैं कम्पीट कर रहा हूँ रैंकिंग्स के लिए, उनसे अच्छा मेरा थंबनेल है कि नहीं। तो ये जो सारे फीचर्स मैंने आपको बताए ये इनके प्रो प्लान में आपको मिल जाएंगे। अब अगर मैं इसके बूस्ट प्लान की बात करूं तो जो आपको मेन फीचर यहाँ पे डिफ्रेंशिएट वाला मिलेगा वो रहेगा इनका कीवर्ड इंजन। बेसिकली या ये आपको यहाँ पे कुछ सजेशंस दे देता है। जैसे यहाँ पे मैंने बेस्ट पास पासवर्ड मैनेजर 2021 डाल दिया, उसके बाद मैं यहाँ पे नीचे आया, ये मुझे तीन सजेशन तो दे रहा है, लेकिन अगर मैं इसको बूस्ट करूँगा तो यहाँ पर मुझे और सजेशंस मिल जाएंगे। इसको मेरे पास यहाँ पे 40 है तो मैं यहाँ पे 40 वीडियोस को एक महीने में बूस्ट कर सकता हूँ। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे बूस्ट किया मुझे ये सारे सजेशंस आ गए कि आप ये सारे कीवर्ड्स को यूज़ करो, ये सारे अच्छे कीवर्ड्स हैं। तो ये हो गया इनका VidIQ का कीवर्ड इंजन, काफ़ी ईजी हो जाता है इसको यूज़ करना। और फिर यहाँ पर ये मुझे बताता भी है कि आप लोग इन कीवर्ड्स को अपने डिस्क्रिप्शन में भी डालो। अभी ये मुझे कम दे रहा है, जैसे ही मैं यहाँ पे टैग्स ऐड कर दूंगा इसके बाद ये मुझे बताया कि आप लोग इस कीवर्ड का यूज़ अपने डिस्क्रिप्शन में भी करो, अपने टाइटल में भी करो। बस यही एक एक्स्ट्रा फीचर है बूस्ट में, लेकिन जो लोग इसका यूज़ करते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है। सो मेरे पास इनका फिलहाल बूस्ट वाला प्लान है, आपको कौन सा लेना चाहिए? देखो फ्री तो यूज़ करना ही है, डजेंट मैटर आप क्या करते हो, फ्री वाला तो अभी जाके डाउनलोड कर लो, आपको लिंक मिल जाएगा अगेन। तो प्रो वाला मोस्टली लोगों के लिए प्रो वाला यहाँ पे सफिशिएंट रहेगा।
बूस्ट वाला उनके लिए जो लोग यहाँ पे थोड़े ज़्यादा प्रोफेशनल है, जिनका YouTube से अभी रेवेन्यू एटलीस्ट 500 डॉलर्स तो आ रहा है पर मंथ, तब आप लोग प्रो बूस्ट वाले में इन्वेस्ट कर सकते हो। ये कीवर्ड इंजन इनका अच्छा है, थोड़ा कन्वीनियंट हो जाता है और अच्छे कीवर्ड्स भी वो सजेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने कॉन्स की बात नहीं करी है क्योंकि ये जो टूल है आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन द फीचर्स जो मैंने अभी आपको बताए हैं, जो भी मैंने आपको यूज़ केस बताए हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो तो फिर आप लोग ये वाला टूल यूज़ कर लो। इसके कॉन्स मैं तब बताऊंगा जब मैं इसको किसी और टूल से कंपेयर करूंगा, जैसे कि TubeBuddy। तो अगर मैंने फ्यूचर में इसको कंपेयर किया तब हम लोग दोनों के प्रोज एंड कॉन्स को देखेंगे। अभी आप लोग अपने फीचर और यूज़ के हिसाब से टूल्स को सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर मैं एक और डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि ये टूल कोई मैजिकली आपके वीडियोस को रैंक नहीं कर देगा, आपके वीडियो का कंटेंट भी अच्छा होना चाहिए। जैसे मैं यहाँ पे कोशिश करता हूँ कि अगर मैं वीपीएन के वीडियो बना रहा हूँ, होस्टिंग के बना रहा हूँ, क्लाउड स्टोरेज के बना रहा हूँ, पासवर्ड मैनेजर के बना रहा हूँ, किसी के भी बना रहा हूँ, मेरे video should be one of the best out there. मतलब मैं तो यहाँ पर अपना बेस्ट देने की पूरी कोशिश करता हूँ, अपने review वीडियोज़ में उसको यूज़ करता हूँ, उसको अच्छे से टेस्ट करता हूँ, फिर बताता हूँ, तो मेरा वीडियो भी अच्छा रहता है, कॉन्टेंट भी अच्छा रहता है। फिर इसके बाद जो इसका SEO गेम है वो इस प्लगइन के थ्रू मेरा थोड़ा बहुत अच्छा हो जाता है, तो मेरे वीडियोस को रैंक करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्योंकि जो मेरे वीडियोस रहते हैं वहाँ पे मुझे सब्सक्राइबर्स से कम व्यूज़ आते हैं, लेकिन रैंक होने के बाद वहाँ से मुझे कॉन्स्टेंटली लाइफ टाइम व्यूज़ आते रहते हैं। रैंक होने के बाद मतलब मुझे ज़्यादा अच्छे व्यूज़ मिलते हैं। तो मेरे लिए रैंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये वाला टूल भी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग भी चाहो तो इसको यूज़ कर सकते हो, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, कूपन कोड भी मिल जाएगा, एक महीने का फ्री ट्रायल भी मिल जाएगा, 25% एक्स्ट्रा ऑफ भी मिल जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, and I will see you guys in the next one. Good bye.